बिस्मिल्लार्म रहिम विल्स आज के इन बरीकुल की स्टेटमेंट है find the acceleration that is produced by a 20 newton force in a mass of 8 kg solution में हम सबसे पहले given data दिखेंगे find the acceleration that is produced by a force by a 20 newton force यानि हमें पॉर्स कॉंटी नूटन फॉर्स दी हुई है और मैस दी हुई है 8 kg और हमने जो find करना है वो क्या करना है यह तो गया ना given जी find हमने करना है acceleration और जो फार्मूला लगेगा वो कौन सा लगेगा आपके सामने तीन चीज़ें है force है mass acceleration है यह तीनों चीज़ें कहां होती है किस फार्मूले में होती है Newton second law of motion शाबाश एफ इस इकल टू एम ए तो अब हम यह फार्मूला है एफ हमारे पास है 20 न्यूटन और मैस मारे पास है 8 kg और acceleration हमने find करना है वो ऐसे लिए इसका तरह मारे पास आजेगा 20 न्यूटन ओवर 8 kg यह acceleration यह acceleration आ गया और हम इसको लिख सकेंगे a is equal to 20 को गर 8 पे हम divide करें calculator से आप divide कर सकते हैं और अगर calculator use नहीं करना तो 8 पे divide करते हैं एट टू जार 16 फोर आ गया फिर हम पॉइंट लगाएंगे यहां 0 तरह आएंग एट फाइफ जार फॉर्टी तो यह बन जाते है तू पॉइंट फाइफ एक्सेलेशन इस तू पॉइंट फाइव न्यूटन पर केजी अब ये न्यूटन पर केजी को न्यूटन की क्या यूनट होती है किसी को याद है इसको एक्सेलेशन की यूनट लानने के लिए हमें पता है के न्यूटन 1 Newton किसके ब्रवर है Newton किसके ब्रवर है 1 Newton is equal to 1 kg meter per second square तो हम यहाँ पे Newton की जगा रगा जती है kg meter per second square और यह per kg पहले से मुझूद है इसके साथ cancel होजेगा तो आजेगा 2.5 meter per second square तो यह required acceleration है तो आप इसको दिख सकती है does the required acceleration is 2.5 meter per second square अमीद है यह numerical भी आपको समझा आगया होगा अगर आपको को प्राब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं हक्रड़ कि अ citrus POW एक Bulgar को समय तो सकते हैं हुर्क्षांट कर आप कमेंट